योगी की सबसे बड़ी भक्त अदिति सिंह BJP में शामिल। हमने दो साल पहले ही पूछा था सवाल तो बंद करवा दिया था कैमरा। अदिति सिंह से बार बार पूछा था सवाल तो बंद करवा रही थी कैमरा। लेकिन सत्य सत्य होता है 20 महीने बाद अदिति सिंह ने स्वीकार किया। raibreally से अखिलेश प्रताप सिंह को कौन नहीं जानता। उनका प्रताप इतना था कि यूपी की सियासत में उनका नाम, उनकी ताकत की बहुत कहानियां हैं। उन्हीं की बेटी है अदिति सिंह। raibreally सदर से अदिति सिंह BJP की विधायक है। yogi adityanath के कामों की तारीफ कर रही थी। उसी बीच GLOBAL BHARAttv ने 1 मार्च 2020 को एक सवाल बार-बार पूछा था कि क्या वो BJP में शामिल होंगी। उस वक्त इस सवाल का जवाब अदिति सिंह के पास नहीं था। वो बार-बार कैमरा बंद करवा रही थी। मैं व्यक्तिगत सवाल नहीं कर रहा हूँ, पूरा प्रदेश जानना चाहता है, खासतौर से raibreally के लोग जानना चाहते हैं।
यार ओके, अब कट करिए इस चीज़, जस्ट कट इट, अब कट करिए इस चीज़, जस्ट कट इट।
मैं, मैं, मैं आ रहा हूँ आप पे। मैं, मैं दूसरे, मैं, मैं दूसरे। आज वो BJP में शामिल हो गई, लेकिन ये 20 महीने पहले पूछा गया सवाल जनता को याद आ गया। तब BJP के सवाल पर अदिति सिंह को गुस्सा आता था और बार-बार कैमरा बंद करवा रही थी। आज वो BJP में ही शामिल हो गई और सारे सवालों के जवाब मिल गए। देखिए वो इंटरव्यू जिसने 20 महीने पहले ही बता दिया था अदिति सिंह के पास एकमात्र रास्ता है और उस रास्ते पर BJP है। सियासत में जब रास्ते दो हो तो ये तय करना मुश्किल होता है वोटरों के लिए भी और नेताओं के लिए भी कि रास्ता सही कौन सा होगा। और जब आप राजनीति में उस रास्ते पे खड़े हो जहां से दाहिने भी रास्ता हो बाएं भी रास्ता हो, एक रास्ते पर BJP दूसरे पे कांग्रेस, तमाम चर्चाएं, कहानियां, किस्से, इतिहास और raibreally की वो बातें जो फिलहाल सुर्खियों में रही हैं पिछले कुछ समय से, बातचीत करेंगे। हमारे साथ raibreally से विधायक अदिति सिंह जी हमारे साथ मौजूद हैं। अदिति जी बहुत बहुत स्वागत है आपका। और सब ये जानना चाहते हैं कि जिस रास्ते पे आप खड़ी हैं आप दाएं जाएंगी या बाएं जाएंगी?
मैं सीधे जाऊंगी,
सीधा तो कोई रास्ता आपको दिखाई नहीं दे रहा अभी।
सीधे towards working for my people, अपनी जनता के लिए काम करना, जिस काम के लिए चुन के आई हूँ वो काम करना, तो बेशक हमेशा आगे बढ़ते रहना है।
BJP बाएं वाले रास्ते पे खड़ी है आपके सामने।
आप हर चीज़ में पा-, इस चीज़ का, का ये सवाल आप क्यों बार-बार पूछ रहे हैं?
बार बार लोग भी जानना चाहते हैं, आपको लोगों ने वोट किया है, आपके पिताजी बहुत बड़े नाम रहे हैं raibreally के लिए। आप फेसबुक लाइव करती हैं तो आप देखिए कितने लोग आपके पिताजी का नाम लेते हैं और कहते हैं कि मिस, उन्हें याद भी करते हैं। और उन्होंने लिखा, मैंने बिल्कुल देखा, हमेशा देखता हूँ आपको।
आपने देखा मेरा फेसबुक लाइव?
लोग जानना चाहते हैं कि आप किस रास्ते पे जाएंगे।
देखिए, मैं कांग्रेस पार्टी की विधायक हूँ और जब मैं, अ, जब मैं राजनीति में ज-, जब मैंने प्रवेश किया था तभी मैंने ये, अ, निर्णय लिया था, अ, कि मैं कभी किसी की बुराई नहीं करूँगी, कभी मुझे, अ, नेगेटिव राजनीति नहीं करनी है है ना?
हम्म।
मैं मैं खुद में एक बहुत ही पॉजिटिव माइंडसेट लेके चलती हूँ और बहुत मेरा हमेशा प्रयास रहा है कि मुद्दों की बात करूँ मुद्दा विशेष राजनीति करूँ, विकास के कार्य करूँ जनता से ज़्यादा से ज़्यादा रूबरू होने का प्रयास करती हूँ जनता से ज़्यादा से ज़्यादा मैं प्रयास करती हूँ कि हम हमारा डायरेक्ट हमारी बातचीत हो, डायरेक्ट संवाद हो, सीधा संवाद हो।
हम्म। हम्म।
मेरा लक्ष्य है कि जो मेरे पापा की सपनों की raibreally थी उसको बनाना। मेरे शहर में कभी भी गुंडा टैक्स नहीं हुआ है, वसूली नहीं हुई है, अन्य जिलों में जो चीज़ें सुनने में आती रहती हैं हमारे यहाँ कभी ऐसा नहीं हुआ है। और इन्हीं सारी चीज़ों को ताकि वही व्यवस्था बनी रहे जो मेरे पिताजी के समय पे थी, वो सुनिश्चित करना मेरा काम है।
पिताजी आपके आखिरी वक्त में भी दो बातें बहुत चर्चित कह गए। तीन सौ सत्तर की तारीफ़ कर गए, तीन तलाक की तारीफ़ कर गए।
मैं भी करती हूँ। मेरे मेरे
तो क्या पिता के आदर्शों पे जब बेटी चलेगी तो फिर मतलब ये कह सकते हैं लोग कि आने वाले वक्त में अदिति सिंह वही करेंगी BJP में जुड़कर?
हंड्रेड परसेंट जो नहीं देखिए, अब आप, आप फिर वो वो बात कर रहे हैं। मैं चाहूँगी,
बहुत इंपॉर्टेंट है अदिति ये सवाल इसलिए क्योंकि लोग जानना चाहते हैं।
देखिए, मैं कांग्रेस पार्टी की विधायक हूँ और पूरी तरीके से जनता के काम कर रही हूँ। जिस काम के लिए मुझे चुन के भेजा है विधानसभा, वो करने का प्रयास करती हूँ। जो काम मुझसे नहीं हो पाता वो भी सच सच बता देती हूँ। जो काम किसी और विभाग के होते हैं या किसी और आउट ऑफ माई जुरिस्डिक्शन है वो भी मैं साफ साफ बताने का प्रयास करती हूँ। तो यही मैं चाहूँगी कि जो मेरे पारिवारिक परंपरा है, आ, अपने क्षेत्र को आ, परिवार की तरह मेरे पापा ने हमेशा ट्रीट किया, आ, सबको एक परिवार के सदस्य की तरह वो लेके चलते थे और मेरा भी यही प्रयास है और जब तक जनता का आशीर्वाद मिलता रहेगा उनकी सेवा करती रहूँगी।
मेरा सवाल चूँकि इस पे इसलिए बार बार है, मैं व्यक्तिगत सवाल नहीं कर रहा हूँ, पूरा प्रदेश जानना चाहता है, खासतौर से raibreally के लोग जानना चाहते हैं।
यार ओके, अब कट करिए इस चीज़, just cut it for a second.
मैं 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 आ रहा हूँ आप पे। मैं मैं दूसरे Raebareli में तमाम बातें हैं, तमाम विकास के एजेंडे पर सवाल भी पूछा जाता है। सोनिया गांधी का क्षेत्र है, अभी हमारे रिपोर्टर वहाँ पे पहुँची वहाँ पे और वहाँ पे उन्होंने रिपोर्ट बनाई। लोग कहते हैं कि जो गांव उन्होंने गोद लिया था उसमें कोई विकास डेवलपमेंट की कोई बहुत बड़ी भूमि वहाँ पे दिखाई नहीं देती है। raibreally से आपके पिताजी कई दफ़े विधायक रहे, पाँच बार शायद, पाँच बार विधायक रहे और अब जिम्मेदारी आप आगे बढ़ा रही हैं।
जी।
raibreally में जाम की बहुत बड़ी समस्या है, उस समस्या से लोगों को कैसे निजात मिल पाएगी, लोग चाहते हैं और आप आपसे बार बार लोग मिलते भी इस सवाल को लेकर।
हाँ, मुझे भी होती है।
हम्म।
मैं कोई बस जगहों पे ऐसे प्रकट थोड़ी हो जाती हूँ, मैं भी इंसान हूँ, मैं भी वहाँ की रेजिडेंट हूँ, मुझे भी उसी जाम से गुजरना पड़ता है, उन्हीं गाड़ियों में हम भी फंसते हैं।
मिलते हैं।
तो ये एक दिन में सुलझ जाने वाली समस्या नहीं है। आ, अब हमारे प्रयासों से और काफ़ी पहले से काम चल रहा था, पर बीच में because of lack of funds I think जो कॉन्ट्रैक्टर्स थे उन्होंने रोक दिया था, पर अब पुनः रूप से इसको चालू किया गया है कि रिंग रोड का काम हमारे यहाँ चालू हो रहा है। अभी बस आधी side of the ring road ली गई है और भगवान ने चाहा तो मैं दिल्ली तक अधिकारियों से मिल के आई हूँ और अगले बजट में या जो जब अगला बजट तैयार होगा उसमें जो दूसरी रिंग रोड है उसको भी, क्योंकि ये बहुत महंगा प्रोजेक्ट है, बहुत बहुत ही सैकड़ों करोड़ों की हम बात कर रहे हैं, तो प्रयास यही रहेगा कि अगले बजट में जो दूसरा side of the ring road है उसको कंप्लीट करा दिया जाए, ताकि जो पूरा ट्रक वाहन वाला जो ट्रैफिक रहता है, ट्रक ट्रैफिक जो बेसिकली raibreally से आगे इलाहाबाद चला जाता है एंड ऑल that, तो वो बाहर ही बाहर से वो पूरा ट्रैफिक डायरेक्ट हो जाए। पर हाँ, उसमें थोड़ा समय लगेगा।
बिल्कुल, आप उसको हाईटेक सिटी बनाना चाहती हैं, लखनऊ का हिस्सा है।
हाँ, मैं लखनऊ का सैटेलाइट सिटी बनाना चाहती हूँ, काइंड ऑफ।
आप उदाहरण देती है कि जैसे चंडीगढ़ है, चंडीगढ़ के बजाय मोहाली भी है, तो आप raibreally को मोहाली के तौर पे देखती है, सेटअप पंचकुला, तो उस तरीके से आप देखती हो।
हाँ हाँ, लाइक अ सैटेलाइट सिटी, या पंचकुला मैंने कहा था, Panchkula is a satellite city. जी, यही मेरा सपना है, यही मेरा प्रयास है कि raibreally का, क्योंकि बगल में ही है, उतना ज़्यादा दूरी भी नहीं है लखनऊ से, तो अगर मुझे मौका मिला, बेशक हर चीज़ में टाइम लगता है, और जब तक, जैसे मैंने कहा, जब तक मेरी जनता का प्यार और आशीर्वाद बना रहेगा, तब तक अपनी जनता के डेवलपमेंट के लिए मैं काम करती रहूँगी। और मेरा सपना है ये कि raibreally को एक सैटेलाइट सिटी बनाया जाए लखनऊ का।
बिल्कुल। बहुत सारे लोग कंफ्यूज है अदिति, जानना चाहते हैं कि शादी के बाद क्या आप पंजाब से सियासत करेंगी, उत्तर प्रदेश से करेंगी।
नहीं, यहीं से, यहीं से
मैं चाहता हूँ कि ग्लोबल भारत के माध्यम से आप ये क्लियर करें कि लोग, लोगों का ये सवाल है।
नहीं, मैं ऑब्वियसली raibreally से अपनी सियासत करूँगी। आ, ये मेरी जनता है, ये मेरे लोग हैं। आ, ऐसे तो आसान नहीं होता कि बस आप अपनी जनता को छोड़ दें।
हम्म।
ये चीज़ बिल्कुल आ, आ, मेरे लिए तो बिल्कुल नामुमकिन है, क्योंकि देखिए I am not मैं राजनीति में बस इसलिए अपना बस एक करियर बनाने या एज अ करियर चॉइस सोच के नहीं आई थी।
हम्म।
मैं राजनीति में मैंने इसलिए प्रवेश किया था क्योंकि जो मेरे पापा का, जो मेरे परिवार का दिली लगाव रहा है अपनी जनता से, वो लगाव मुझे भी था, है। और पापा का भी मन था कि जो उन्होंने बनाया है, जितना जो उन्होंने अपनी जनता को प्यार दिया है, जो जनता ने उनको प्यार दिया है, वो आ, आ, बराबर बना रहे और जो उनके काम है उन, उन, उनको आगे ले जाने का मैं प्रयास करूं। और पापा जब मेरे बीमार हुए तो मेरी जनता ने भी मुझे बहुत ही आशा भरी नज़रों से देखा।
कुछ पिताजी आपकी कुछ राजनीति में कुछ ऐसा सिखा गया जिससे आप आगे उसे लेके जाना चाहेंगे, कुछ ऐसी बात?
बहुत सारी बातें सिखा गए हैं, बहुत बहुत सारी बातें। पूरा मैं बहुत भाग्यशाली हूँ कि जब से पा, पापा जब बीमार होने के बाद भी उनको भगवान ने छः साल दिए, आ, तो उन छः साल में वो मुझे बहुत ट्रेन कर गए हैं। एक चीज़ उन्होंने मुझे ज़रूर बताई है जो मैं भी हमेशा प्रयास करती हूँ कि सच बोलो, आ, मतलब जो काम हो सकता है वो करो, तुरंत करो। जो काम नहीं हो सकता है उसको फिर किसी भी आदमी या महिला को लटकाओ मत कि हाँ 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 देखेंगे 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 आ, करवा देंगे। नहीं हो सकता तो सीधे सीधे कह दो नहीं हो सकता, क्योंकि बेचारा आदमी अपने तलवे घिस के एक एक नेता के दरवाजे जाए, एक एक अधिकारी के दरवाजे जाए, ये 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 सही बात नहीं है। नहीं हो सकता तो सीधे सीधे बता दो ताकि वो फिर कहीं और प्रयास करें या जो भी उसका रास्ता है वो कोई और रास्ता ढूंढे अपना काम कराने का। कम से कम उनको लटकाया लटकाया ना जाए कि वो बार बार आ रहे हैं आपके ऑफिस में। आ, मैं मेरा प्रयास यही रहता है। हालांकि कुछ कुछ चीज़ों में वाकई टाइम लगता है क्योंकि पैसे की मतलब सीमित संसाधन में हम सब काम करते हैं। आ, तो मेरा यही प्रयास रहता है कि सच बोलो अपनी जनता से।
तो उत्तर प्रदेश में जब भी चुनाव होंगे, अब 22 के चुनाव पे सबकी नजरें टिकी हैं, अदिति सिंह पर भी सबकी नजरें टिकी हैं। अदिति सिंह के आने वाले और उठाए जाने वाले कदम पर भी सबकी नजरें टिकी हुई हैं कि उनका आने वाला भविष्य कैसा होगा। लेकिन raibreally में भविष्य जिस तरीके से बदल रहा है, वर्तमान स्थितियों को बदल रहा है, वो भी बेहद दिलचस्प है। देखिए, राजनीति बहुत तरीके से बदली है raibreally के भीतर। कभी सिर्फ एक परिवार की राजनीति होती थी, 2019 के लोकसभा चुनाव में लोगों ने देखा कि अब वो बात नहीं रही, मुकाबला कांटे का हुआ, बेशक कांग्रेस को जीत मिली। 2022 के चुनाव में क्या ये रणनीति रहेगी आप लोगों की कि आप एक नए रास्ते पे जाएं, विकास के एजेंडे पे बात करें, या कांग्रेस के हाथ से raibreally धीरे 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 BJP के हाथ में चली जाए?
I can't comment on that. ये तो uh, जनता का निर्णय है, वो जिसको वोट दें ना दें, uh, ये जनता के चुनाव हैं। इसमें एक कोई आदमी या औरत नहीं कह सकता कि हाँ नहीं ये होगा वो होगा। आ, सबसे इम्पोर्टेंट इलेक्शन होता है ये लोकसभा और विधानसभा के जो चुनाव होते हैं, ये पूरी तरीके से जनता हम लोगों को चुन के भेजती है। We are we are elected not selected, like I always say. तो इसमें कोई कभी टिप्पणी नहीं कर सकता है कि जनता को किसकी क्या चीज़ अच्छी लगे या बुरी लगे या ना समझ में आए या वो किस डायरेक्शन में जाएं। वो पूरी तरीके से उनका उन, उनकी मंशा है और उनका हक है। तो इसमें तो मैं टिप्पणी नहीं कर सकती आ, कि क्या होगा क्या नहीं होगा। हाँ, मैं वैसे ही मैं कह रही हूँ कि अब हर चुनाव बहुत डिफ़िकल्ट हो गया है। आ, हर चुनाव, मेरा मानना है कि जनता हर चीज़ देखती है, समझती है, आ, बहुत समझदार जनता है। और अगर आप मेरी पर्सनल बात करें तो अगर आप शुरू से मेरा रिकॉर्ड उठा के देखें, जब से मैंने राजनीति में कदम रखा है, मैंने हमेशा बस विकास की बात करी है। आई डोंट थिंक मैंने अभी तक uh, किसी की एज सच बुराई करी है। uh, कोई बुरा काम करेगा बेशक उनकी बुराई करूँगी कि भाई ये चीज़ गलत है, या कोई एक चीज़ अगर मुझे ज़्यादा अच्छी लगती है तो मैं उसकी सराहना भी करती हूँ। Uh, पर uh, मेरा हमेशा प्रयास है <clears throat> एज ए यूथ लीडर कि मैं विकास की बात करूं, अपने काम की बात करूं, ना कि दूसरों के काम में कमियां निकालूं, क्योंकि जब मैं छोटी थी और जब मैं राजनीति में नहीं थी और लीडर्स को देखती थी तो मुझे भी वही चीज़ अच्छी लगती थी। जो नेता बहुत ज़्यादा एक दूसरे की बुराई या टांग खींचने में लग जाते थे या नेगेटिव राजनीति करते थे आ, मुझे बहुत बुरा लगता था वो देख के कि, कि मैं अपने देश के लिए ऐसे नेता नहीं चाहती हूँ जो बुराई करें या जो बस आ, मतलब नेगेटिव राजनीति करें।
मेरे दो सवाल और हैं।
हम्म।
एक सवाल यह है कि आपके पिताजी को लोग अवध के डॉन के रूप में देख रहे थे और अब वो कहते हैं कि डॉन की बेटी है, लोगों को उम्मीद है आपसे बहुत ज़्यादा।
क्या कि मैं डॉन बनूँगी?
नहीं <laughs> कि डॉन की बेटी है आप, इस पे लोग एक छवि बनाकर देखते हैं कि आप डॉन की बेटी हैं।
क्वेश्चन क्या है? इसको जो छवि बनानी है बना के सब लोग अपने अपने टाइप की बात करते हैं।
बुरा तो नहीं लगना चाहिए आपको इस पर, लोग कह सकते हैं।
नहीं मुझे अपने पिताजी पे फक्र है। आ, आप उन्हें डॉन कहते हैं उनकी जनता उन्हें रॉबिन हुड कहती है देखने का नज़रिए में फ़र्क है।
मैम एक आखिरी सवाल है, कांग्रेस में एक धड़ा आपके खिलाफ है, कुछ कहना चाहेंगे?
नहीं ये राजनीति है। सब आपको पसंद नहीं कर सकते। आ, सोच रही हूँ वो किसकी स्टेटमेंट थी? स्टीव जॉब्स की स्टेटमेंट थी या आई थिंक कि if you want everyone to like you sell ice cream तो हम राजनीति में हैं। छोटे से छोटे चुनाव में बड़े से बड़े चुनाव में हमेशा you know दो साइड्स रहती हैं कुछ आपके समर्थक होंगे तो ज़ाहिर है कि कुछ लोग आपके एंटी होंगे। मैं इन चीज़ मैं इन चीज़ों में मैंने क्या कहा था मैं किसी की बुराई नहीं करती हूँ जल्दी जल्दी।
कुछ कहना नहीं चाहेंगे आप? ये बुराई आप नहीं करती। अदिति सिंह सभी नेताओं की, सभी पार्टियों की तारीफ तो करती हैं, इसके लिए बेबाकी से लोग इनकी भी तारीफ करते हैं।